सीएम NitishKumar ने प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने की मुहिम को तेज कर दिया है। बिहार सरकार ने यह फैसला किया है कि कुशल श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए अब मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना की शुरुआत की जाएगी, जिसके तहत कुशल श्रमिक समूहों को भवन और कार्यशील पूंजी के लिए राज्य सरकार 10 लाख तक की राशि उपलब्ध कराएगी। हर समूह में कम से कम 10 कुशल श्रमिक शामिल होंगे। रोजगार सृजन योजना के तहत बिहार के सभी जिलों में ऐसे दो दो सामान्य सुविधा केंद्र स्थापित किए जाएंगे। योजना की स्वीकृति, संचालन और पर्यवेक्षण जिला पदाधिकारी की अध्यक्षता वाली समिति करेगी। उद्योग मंत्री श्याम रजक ने सभी जिला महाप्रबंधकों को समूह की दक्षता को देखते हुए उद्योग चयन में मदद करने के निर्देश दिए हैं। विभाग ने पहले मुख्यमंत्री क्लस्टर विकास योजना शुरू की थी, जिसके तहत हर जिले में दो या उससे अधिक क्लस्टर बनाए जाने थे। अब इस योजना का नाम बदलकर मुख्यमंत्री रोजगार सृजन योजना कर दिया गया है। यह योजना कुशल श्रमिकों को एक स्वयं सहायता समूह के रूप में होगी, जिसमें हर समूह में कम से कम दस लोग शामिल होंगे। यह वो लोग होंगे जो एक ही तरह के उत्पादन या दूसरे काम से जुड़े होंगे, जिसमें उन्हीं श्रमिकों को शामिल किया जाएगा जिन्हें किसी कार्य विशेष का प्रशिक्षण प्राप्त हो या फिर उस काम को करने का कम से कम एक साल का अनुभव होगा। सरकार ने घोषणा तो कर दी है, लेकिन यह जमीन पर उतरेगा या फिर फाइलों तक ही सिमट कर रहेगा, इस बात को लेकर फिलहाल शक है। पिछले पंद्रह सालों के शासन में नीतीश सरकार ने कई ऐसी योजना की घोषणा की, साथ ही कई कंपनियों के साथ एमओयू भी हुआ, पर नतीजा ढाक के तीन पात के जैसे ही रह गए। अब आरोप लग रहे हैं कि चुनाव के आखिरी वक्त में नीतीश सरकार एक बार फिर रोजगार का नारा बुलंद कर सत्ता पर काबिज होने के मंसूबे बना रही है। ब्यूरो रिपोर्ट के लिए the HD news.